Hello guys, welcome to Judiciary Point. This is Manjari Singh. आज मैं आप लोगों के लिए Bihar APO की डिटेल्स और स्ट्रैटेजी लेकर आई हूँ। जो लोग Bihar Pcsj नहीं दे पाए थे, I am sure वो Bihar APO ज़रूर देंगे, और जिन्होंने Bihar Pcsj दिया था अब तक आंसर की वगैरह मैच करके एक नंबर का एस्टिमेट वो लगा चुके होंगे कि उनका प्री क्वालिफाई हो रहा है या नहीं। जिनका क्वालिफाई हो रहा है वो Bihar Pcsj मेंस के साथ साथ APO की भी प्रिपरेशन तैयार रखें, क्योंकि बहुत ज़्यादा गैप दोनों पेपर्स में नहीं मिलेगा। और जिनका प्री क्वालिफाई नहीं हो रहा है उनको डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है, वो Bihar APO की तैयारी स्टार्ट कर दें। MP भी भरा होगा, MP भी जल्दी ही हो जाएगा और आने वाले टाइम में और भी यूपी राजस्थान की भी वैकेंसीज आने वाली हैं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आप सबको पता है Bihar APO में टोटल वैकेंसीज पाँच सौ तिरेपन हैं एंड BPSC का जो कैलेंडर आया था उसके according exam date seventh of Feb twenty twenty one है, इसलिए ज़्यादा समय नहीं बचा है, अभी से पढ़ाई स्टार्ट करना ज़रूरी है। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैं Bihar APO पे ये सब तो पता है, बहुत ही जनरल चीज़ें हैं, क्यों बना रही हूँ लेक्चर, लेकिन ज़रूरी इस वजह से है क्योंकि इस बार आपको काफ़ी चीज़ें चेंज दिखेंगी। Bihar APO पहली बार यहाँ पर लिमिटेड सब्जेक्ट्स लेकर आ रहा है। अब अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखेंगे तो आपको जो जज वाला पैटर्न था पीसीएसजे का, same to same Bihar A P O में भी मिलेगा, लेकिन इस बार इन्होंने क्या करा है, यहाँ पर लिमिटेड सब्जेक्ट्स कर दिए हैं। पहली चीज़ जिसमें आपका पहला पेपर होगा fundamentals of the Indian constitution, यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, डिटेल में नहीं जाएंगे वो। आपने जिसने जिन्होंने Bihar Pcsj का पेपर दिया है या जिन्होंने नहीं दिया है उनके लिए भी ज़रूरी है कि आप पेपर देखें। इस बार कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चंस बहुत ही बेसिक पूछे गए थे, इन the sense कि Constitutional Law से सिर्फ नहीं थे वो, जो पॉलिटी का ही नॉलेज रखते हैं लोग उन वो भी वो पेपर कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चंस मतलब सॉल्व कर सकते थे। उसी तरीके के कुछ क्वेश्चंस होंगे APO में भी। नेक्स्ट सब्जेक्ट यहाँ पर आईपीसी रहेगा, जे में नहीं पूछा जाता है, APO में पूछा जा रहा है। नेक्स्ट इंडियन एविडेंस एक्ट रहेगा and the last one is code of criminal procedure. ये चार सब्जेक्ट्स आपके पूछे जाएंगे। इसके बाद नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो जीएस का दो पेपर हैं, आपको मालूम है, एक जीएस का है और एक LAW का है। जीएस में हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे और LAW में भी हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। इसके अकॉर्डिंग आप ये सोच सकते हैं कि चार पेपर जब LAW में पूछे जा रहे हैं तो अप्रॉक्सीमेटली अगर इन्होंने इक्वल डिवीजन किया तो approx twenty twenty five twenty five questions पर पेपर से हो जाते हैं, अगर इनका ऐसा इक्वल डिवीजन का रहा, क्योंकि पहली बार हो रहा है तो अभी इस बारे में किसी को पता नहीं है, हम मान के यही चलेंगे कि इक्वल डिवीजन रहेगा, यानी वेटेज हर पेपर का अच्छा खासा रहेगा। टाइम कितना अलॉटेड है हर एक पेपर के लिए, टू आवर्स अलॉटेड है।
नेक्स्ट, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, तो जीएस में हंड्रेड क्वेश्चंस थे, हंड्रेड मार्क्स के हैं, लेकिन LAW में यहाँ पर हंड्रेड क्वेश्चंस हैं लेकिन मार्क्स कितना है वन फिफ्टी। अगर इक्वल मार्क्स का क्वेश्चन रहते हैं तो यहाँ पर पर क्वेश्चन आपका वन पॉइंट फाइव मार्क्स का हो जाएगा। नेगेटिव मार्किंग Bihar जे में आपको नहीं मिली, एपीओ में आपको वन बाय फोर्थ मिलेगी। अब आते हैं हम सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ पे कि आपको करना क्या है, Bihar APO के लिए आपको पढ़ाई शुरू कैसे करनी है। ये वीडियो बनाना इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि काफ़ी लोगों को आइडिया नहीं है कि, क्योंकि हो सकता है कुछ लोग सीधे प्रीवियस ईयर लेके बैठ जाते हैं तो उनको यही नहीं पता रहेगा पेपर कौन सा आ रहा है। तो पहले आपको एक बेसिक पीछे का बैकग्राउंड पता होना चाहिए, पेपर में क्या है क्या नहीं, then उसके बाद आप आगे पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। तो फोरमोस्ट चीज़ जो आपके पास है, सबसे पहले आपको क्या करना है, स्ट्रेटेजाइज करना है कि आपके कितने पेपर्स हैं जीएस में, कितने पेपर्स हैं LAW में, आपको आपकी नॉलेज के अकॉर्डिंग कितना टाइम हर एक पेपर को देना है, आप वो करेंगे और उसके बाद फिर आप उसी के हिसाब से एक टाइम टेबल बनाएंगे। क्योंकि यहाँ पर आप एक साथ सारे सब्जेक्ट भी लेके नहीं चल सकते हैं और आप एक दिन में एक पेपर को भी ये नहीं दे सकते, लाइक कि आप पहले सोचे एक पेपर कंप्लीट कर लेते हैं फिर नेक्स्ट उठाएंगे, इतना टाइम नहीं है। तो कम से कम दो LAW के पेपर साथ में लेके चलिए और जीएस का पेपर भी साथ में करते रहिए। क्वेश्चंस भी सॉल्व करने बहुत ज़रूरी है, मैं बार बार बोल रही हूँ, इसीलिए third point is solve previous year questions. जब तक आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे आपको नहीं पता चलेगा कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं। होता क्या है कि हम किसी भी टॉपिक के बारे में पढ़ लेते हैं, हमको समझ में आ जाता है, हमको लगता है हम क्वेश्चन कर लेंगे, बट क्वेश्चन क्या होते हैं ना, वो बनाए इस तरीके से जाते हैं कि आप चार ऑप्शन देख के कंफ्यूज हो जाएंगे। उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए क्वेश्चंस लगाने ज़रूरी होते हैं। इसलिए मैक्सिमम जितने क्वेश्चंस आप लगा सकते हैं इतने टाइम में, आप उतने क्वेश्चंस लगाइए। आपको एपीओ में भले एपीओ के पेपर्स पहले बहुत सारे आते थे, एपीओ में सब्जेक्ट्स थे, लेकिन उसमें से भी आप सीआरपीसी और आप कॉन्स्टी के और एविडेंस के क्वेश्चन उठाएंगे। आईपीसी नहीं था तो आईपीसी आप दूसरे स्टेट के पेपर्स लगा सकते हैं। दूसरी चीज़ जीएस में, जीएस में भी आप प्रीवियस ईयर लगाइए। Bihar जे का ऑल्दो जीएस का पेपर टफ आया है, साइंस पोर्शन बहुत टफ था, लेकिन अगर हम हिस्ट्री और ज्योग्राफी की बात करें तो वो वही ट्रेडिशनल पैटर्न पर पूछा गया है, तो आपको उसमें आप पीछे के क्वेश्चंस पे जा सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है जे का पेपर टफ आया है तो एपीओ का भी पेपर वैसा आएगा, इस वजह से आपको ट्रेडिशनल पैटर्न तो नहीं छोड़ना। एक्स्ट्रा आप पढ़ सकते हैं अगर जे के अकॉर्डिंग, जे में जैसा आया उस तरीके से, तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन ट्रेडिशनल पैटर्न भी छोड़ना नहीं है, मैं कहना ये चाहती हूँ।
नेक्स्ट क्या करना है आपको, सेक्शंस और केस लॉस पे फोकस करना है, क्योंकि सौ ही नंबर सौ ही क्वेश्चंस आने हैं और पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन एक सब्जेक्ट से आएंगे, तो आपका बहुत ही प्री में वैसे भी बहुत डीपली नहीं पूछा जाता है। Bihar का जे का आप LAW का पेपर भी देख सकते हैं, बहुत ही ईजी सिंपल पूछा गया है, मॉडरेट ही था वो। आ, अगर कमर्शियल का पार्ट ले लें तो मॉडरेट कहेंगे, कमर्शियल का हटा दीजिए तो आप ईजी कहेंगे उसको। तो यहाँ पर टेक्निकल कुछ नहीं पूछने वाले हैं, इसलिए सेक्शन बेस्ड स्टडी करना फोरमोस्ट है। दूसरी चीज़ केस लॉज, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा है हर एक सब्जेक्ट से, तो सिर्फ सेक्शन तो पूछेंगे नहीं, यहाँ पर फिर केस लॉज पूछे जा सकते हैं। तो आपको इन दोनों चीज़ों पे फोकस करते हुए अपनी तैयारी करनी है। नेक्स्ट क्या आता है, प्रिसाइज होने की कोशिश करिए, मतलब आप जो भी पढ़ रहे हैं उस पर फोकस करिए कि वो आपका कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो जाए, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है। जब नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी हमको आ रहा होता है तो हम मार्क करके चले आते हैं, उसका हमें नुकसान नहीं होता है। बट यहाँ पर प्रिसाइज होना ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चंस कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है कि आपको बहुत लिबर्टी है। यहाँ पर कम होने के नाते आपको अगर एक क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्लियर है एक टॉपिक का और उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है तो यहाँ पर आप पूरे तरह कॉन्फिडेंस से वो ऑप्शन मार्क कर सकते हैं। और अगर आपकी स्टडी आधी अधूरी रहेगी, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, तो आपके साथ ये प्रॉब्लम सौ के सौ क्वेश्चन में आएगी। इसलिए उससे बेटर है कि कुछ टॉपिक कर लो, अच्छे से करके जाओ। सौ में से अगर आप साठ सत्तर क्वेश्चन भी अच्छे से कर ले रहे हैं, ठीक है, जो आपके पक्के हो जा रहे हैं, और उसके बाद आपने दस पंद्रह क्वेश्चन का लिबर्टी ले ली, तो फिर वहाँ पर आप सेफ हो जाते हैं। नेक्स्ट जी एस के लिए अगेन मैं वही चीज़ कहूँगी कि साइंस टफ I थी, करंट टफ था, इंटरनेशनल का ज़्यादा पार्ट था, लेकिन करंट हमेशा ऐसा है, करंट पे आप वैसे भी कोई क्वेश्चन नहीं कर सकते हो कि क्यों ऐसा आ गया, क्योंकि करंट बहुत ही वाइड है, तो वो कैसे भी पूछ सकते हैं और बहुत कम मार्क्स का भी रहता है, तो इसलिए उसके लिए आप मत सोचिए। करंट आप जैसे पढ़ते आए थे वैसे पढ़ सकते हैं। इंटरनेशनल पे हाँ थोड़ा फोकस ज़्यादा कर लीजिएगा, लेकिन हिस्ट्री और ज्योग्राफी इसमें बहुत टफ वो नहीं पूछेंगे, आप यहाँ पे फिर भी लिमिटेड ही रहेंगे। लेकिन जी साइंस में तो क्या है कि साइंस का थोड़ा इस बार टफ पूछ लिया गया था, तो आप ट्रेडिशनल वाला ही कंटिन्यू रखिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। I hope आप लोगों को इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी अपनी पढ़ाई स्टार्ट करने के लिए, और मेंस के लिए भी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगी जिससे कि कैसे क्या करना है वो समझ में आ जाए, और A P O के साथ जो लोग मेंस की तैयारी कर रहे हैं वो कैसे मैनेज करें टाइम टेबल को, ये मैं आपको उसमें बताऊंगी। रेस्ट आप लोग को तब तक के लिए ऑल the best. जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन हिट करें, जिससे कि नए वीडियोस जब आएँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much.